दोस्तों, शादी पार्टी में जाने से 10 मिनट पहले आपको इस चीज़ को अपने फेस पर लगाना है और आपका चेहरा इतना ज़्यादा गोरा चमकदार हो जाएगा कि लोग आपसे पूछेंगे कि आपने अपने फेस पर क्या लगाया। जी हाँ दोस्तों, आपकी स्किन इतनी ज़्यादा ग्लोइंग और चमकदार हो जाएगी। दोस्तों, गोरा रंग किसे अच्छा नहीं लगता, लेकिन कई बार वातावरण, धूल, प्रदूषण और देखभाल ना कर पाने की वजह से हमारी त्वचा का कलर सांवला पड़ जाता है और चेहरे की चमक चली जाती है। लेकिन आज मैं आपको ऐसा नुस्खा बताने वाली हूँ जिसे हंड्रेड परसेंट यूज़ करने से आपका रंग जो है बहुत ही तेज़ी से गोरा होगा और आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा चमकदार हो जाएगी।
जाएगी।
दोस्तों, अगर आपके चेहरे पर किसी भी तरह के दाग धब्बे हैं, झुर्रियाँ हैं या आपकी स्किन बहुत ज़्यादा उम्र से पहले आप बूढ़े दिखने लगे हैं तो इस चीज़ को लगाने से आपकी स्किन जो है वो टाइट हो जाएगी और आपके जो दाग धब्बे हैं वो सारे ख़त्म हो जाएंगे। तो video को पूरा देखिएगा, video अच्छा लगे तो video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर एक आलू लेना है। तो आलू आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके से सिलेक्ट करना है। जो आलू बिल्कुल वाइट होता है वही आलू आपको यहाँ पर यूज़ करना है। एक आलू आता है जो येलो से कलर का होता है, तो आपको यहाँ पर बिल्कुल फ्रेश और वाइट आलू का यूज़ करना है। आलू को आपको छील लेना है। दोस्तों, आलू का जो स्टार्च होता है वो हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। और इसको आपको क्या करना है, इसको आपको ग्रेट कर लेना है ग्रेटर की हेल्प से। तो आपको इस तरीके से इसको ग्रेट करते जाना है। दोस्तों, आलू हमारी स्किन के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। ये हमारी डेड स्किन को हटाता है और हमारी त्वचा को गोरा चमकदार भी बनाता है और दाग धब्बों को भी दूर करता है। दोस्तों, इसको आपको इस तरीके से ग्रेट कर लेना है। अभी अच्छे से ग्रेट हो चुका है तो आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर आपको एक कोई भी बर्तन लेना है और आलू का जितना भी रस है यानी कि इसके रस को आपको निकाल लेना है। इस तरीके से हाथों से निचोड़ कर आप देख सकते हैं। आपको यहाँ पर कम से कम दो से तीन चम्मच आलू का जूस का यूज़ करना है। दोस्तों, आलू हमारी स्किन के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। और इसके बाद आपको इसमें दो चम्मच ऐड करना है चावल का आटा, तो राइस फ्लोर। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने यहाँ पर दो चम्मच चावल का आटा लिया हुआ है और इसके बाद आपको यहाँ पर आधा चम्मच बेसन ऐड करना है। दोस्तों, चावल हमारी स्किन और बाल दोनों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। आपने जितने भी कोरियन के प्रोडक्ट हो देखे होंगे वो सारे सारी चीज़ों में जो है चावल का यूज़ किया जाता है। और इसके बाद आपको यहाँ पर ऐड करना है कच्चा दूध। दोस्तों, कच्चा दूध lactic acid, calcium, vitamin B twelve, B six, A और डी टू और प्रोटीन से भरपूर होता है, जो हमारी स्किन के लिए बेहद फ़ायदेमंद होता है। इससे आपकी त्वचा जवां दिखेगी, स्किन पर दाग धब्बे होंगे तो वो भी दूर हो जाएंगे। और इसके बाद आपको यहाँ पर जो चीज़ ऐड करनी है वो है यहाँ पर कॉलगेट। तो आपको यहाँ पर लेना है कॉलगेट। दोस्तों कॉलगेट हमारे चेहरे पे जो जमी मैल गंदगी वगैरह होता है उसको साफ़ करता है। और इसके बाद आपको यहाँ पर लेना है रोज़ वाटर। तो कम से कम 10 से 12 बूंदें आपको यहाँ पर इसमें रोज़ वाटर की ऐड कर देनी है। अब आपको सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। दोस्तों इसको यूज़ कैसे करना है तो इसके लिए video को पूरा देखिएगा, बिना स्किप किए वो video को मत देखिएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। मिक्स करने के बाद दोस्तों इसको आप अपने हाथ पैर या फिर आपके पूरे शरीर पर भी यूज़ कर सकते हैं। जहाँ पर भी आपको लगता है कि आप, आपके हाथ पैर पर बहुत ज़्यादा गंदगी जमी हुई है या आपके हाथ पैर बहुत ज़्यादा ब्लैक ब्लैक से दिख रहे हैं, तो आप इस चीज़ को यूज़ करेंगे तो आपके हाथ पैर का रंग भी साफ़ होगा और मैल और गंदगी भी दूर हो जाएगी। तो चलिए जानते हैं दोस्तों इसको किस तरीके से यूज़ करना है। तो सबसे पहले जब भी आपको इसको यूज़ करना है तो अपने चेहरे को पहले अच्छे से धो लेना है, वॉश कर लेना है। उसके बाद आपको इस चीज़ को अपने इस face pack को अपने चेहरे पर यूज़ करना है। इस तरीके से फिंगर की हेल्प से या फिर ब्रश की हेल्प से आप अपने फेस पर इसको इस तरीके से अप्लाई कर लीजिए। जिस तरीके से कोई भी आप face pack यूज़ करते हैं उसी तरीके से सेम आपको अप्लाई करना है। दोस्तों कभी ऐसा होता है कि अचानक से हमें किसी शादी या पार्टी में जाना होता है और हम facial नहीं करा पाते हैं और facial कराना बहुत ज़्यादा महंगा भी पड़ता है। अगर आप चाहते हैं बहुत ही ईजी तरीके से आपका चेहरा भी चमकदार हो जाए, गोरा हो जाए बिना पैसे खर्च किए, तो शादी पार्टी में जाने से सिर्फ 10 मिनट पहले आपको इस face pack को अपने चेहरे पर यूज़ करना है और इससे आप देखेंगे कि आपका facial से भी अच्छा निखार जो है वो घर पर ला सकते हैं। इस face pack को लगाकर बिना पैसे खर्च किए बहुत ही इजी तरीके से ही आपके चेहरे को गोरा कर देता है और चेहरे की चमक को भी बढ़ा देता है। तो आपको क्या करना है, पूरे फेस पर इस तरीके से लगा लेना है। उसके बाद आपको इस तरीके से मसाज करनी है। जिस तरीके से आप facial करते हैं गोल गोल आपको इस तरीके से अपने हाथों को हाथों से मसाज करनी है। इस तरीके से आप देख सकते हैं। और इसको आपको 10 मिनट लगा कर रखना है। जब ये हल्का सा ड्राई हो जाए तब आपको अपने फेस को अच्छे से वॉश कर लेना है। और उसके बाद आप चाहें तो अपने फेस पर कोई भी मॉइस्चराइज़र या फिर एलोवेरा जेल भी यूज़ कर सकते हैं। इसको लगाने के बाद आपका चेहरा इतना ज़्यादा चमकदार हो जाएगा, साथ ही आपके चेहरे का कलर भी जो है वो निखर कर आएगा और इसे आप अपने हाथों पैरों पर भी लगा सकते हैं। तो दोस्तों video कैसा लगा आपको कमेंट में ज़रूर बताइएगा। video अच्छा लगा हो तो video को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा।